Welcome Zindagi two point zero और स्ट्रॉन्ग Motivational channel. दोस्तों, if you like my videos then please like and subscribe my channel. एक बार एक भिखारी अपने जीवन से परेशान हो चुका था, क्योंकि उसे अपने जीवन को चलाने के लिए भीख मांगना पड़ता था। उसे हर एक चीज़ के लिए भीख मांगना पड़ता था। इसी बात को लेकर वह दुखी रहता और दिन भर यही सोचता कि उसके जीवन में बदलाव कैसे आएगा। यह सोचकर वह निराश हो जाता। वह हर दिन देखता कि बहुत सारे लोग निराश होकर आंखों में आंसू लिए और अलग-अलग चिंताओं से परेशान gautambuddha की तरफ जाते हैं और वापस लौटते समय वही लोग बहुत खुश होते थे। वह भिखारी यह नहीं समझ पा रहा था कि gautambuddha उनके साथ ऐसा क्या करते थे कि वे बेहद खुश हो जाते थे। वापस लौटते हुए लोगों के हाथों में ना तो ढेर सारे पैसे होते थे, ना ही सोने चांदी, तो फिर ऐसा क्या होता था कि लोग बुद्ध के पास से लौटते वक्त इतना खुश होते थे। यह सब सोचकर वह भिखारी भी सोचने लगा कि वह भी महात्मा gautambuddha के पास जाएगा और देखेगा कि वहाँ ऐसा क्या हो रहा है कि दुखी लोग उनके पास जाकर खुश हो जाते हैं। एक दिन वह भी बुद्ध से मिलने के लिए उनके पास चल पड़ा। जहाँ बुद्ध मौजूद थे वहाँ बहुत लंबी लाइन लगी हुई थी, तो वह भिखारी भी उस लाइन में खड़ा हो गया। जब वो लाइन में लगा हुआ था तो अपनी बारी का बेसब्री से इंतजार करने लगा, लेकिन देखते ही देखते उसकी बारी भी आ ही गई और उसने बुद्ध से कहा कि मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे पास कुछ भी नहीं है, मुझे अपना जीवन चलाने के लिए भी दूसरों से भीख मांगनी पड़ती है। अब आप ही बताइए कि मैं अपने जीवन को बेहतर कैसे कर सकूंगा। यह सब सुनकर बुद्ध ने कहा, तुम गरीब नहीं हो, तुम्हें ऐसा लगता है क्योंकि आज तक कभी तुमने किसी के लिए कुछ भी नहीं किया, ना ही तुमने कभी किसी को दान दिया और ना ही तुमने कभी किसी का भला किया। यह सब सुनकर भिखारी के मन में एक आशंका सी जाग उठी। अपनी इसी शंका को दूर करने के लिए भिखारी ने पूछा कि मैं तो एक भिखारी हूँ, मैं लोगों को दान कैसे दे सकता हूँ और कैसे लोगों की सहायता कर सकता हूँ? मुझे तो खुद अपना जीवन चलाने के लिए दूसरों पर निर्भर रहना पड़ता है, दूसरों से मांगना पड़ता है। यह सब सुनने के बाद gautambuddha थोड़ी देर चुप रहे और फिर उससे बोले, तुम्हारे पास हाथ है जिसे तुम लोगों की सेवा में लगा सकते हो, दूसरों का भला कर सकते हो। इसके अलावा तुम्हारे पास मुंह है जिसे तुम लोगों से अच्छी बातें कर सकते हो, दूसरों का हौसला बढ़ा सकते हो। यह सब करके भी तुम दूसरों की सहायता ही करोगे। जरूरी नहीं दान सिर्फ पैसों से किया जाए। हम हम चाहें तो हम शिक्षा का भी दान कर सकते हैं, चाहें तो अन्न का भी दान कर सकते हैं। ऊपर वाले ने अगर किसी को पूर्णतः अच्छा शरीर दिया है तो वह गरीब नहीं है, वह बस दिमाग से गरीब है। उसे इस विचार से हटकर दूसरों की सेवा में लगाना चाहिए। बुद्ध की यह बातें सुन लेने के बाद भिखारी बहुत ही ज्यादा खुश हो गया और उसका मन संतुष्ट हो गया। इसीलिए दोस्तों, अगर ईश्वर ने आपको स्वस्थ शरीर से नवाजा है तो आप बिल्कुल भी गरीब नहीं हैं। Thank you दोस्तों।